दिल्ली की बढ़ती ठंड के साथ साथ अब आम आदमी पार्टी धीरे धीरे पूरे देश में पैर पसारने का मन बना रही है। पहले गोवा, फिर उत्तर प्रदेश और अब गुजरात में भी आपकी जमानत जब्त हो चुकी है। लेकिन Kejriwal है कि दिल्ली से बाहर पैर निकालने में लगे हुए हैं। ऐसा हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि अब आम आदमी पार्टी Nagaland में चुनावी बिगुल फूंकने जा रही है। पार्टी के वरिष्ठ नेता Ashutosh और Sanjay Singh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस बात की पुष्टि की है, जिसके चलते Nagaland में आप पार्टी सभी 60 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारने जा रही है। राजनीतिक पंडितों की माने तो Kejriwal का ये फैसला बेहद ही चौंकाने वाला है, क्योंकि दिल्ली को छोड़ अब आप पार्टी जिस जिस राज्य में चुनाव लड़ी है वहां उसकी जमानत जब्त हुई है। यहां तक कि गुजरात चुनाव में भी आपने अपने 29 उम्मीदवार मैदान में उतारे थे, लेकिन उसकी झोली में एक भी सीट नहीं आ पाई। फिलहाल Nagaland में NDA की सरकार है। Nagaland चुनावों में हमेशा से उग्रवाद और नागा राजनीतिक समाधान का मुद्दा उठता आया है। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि पहाड़ों में Kejriwal Modi को कैसे टक्कर देते हैं। NMF News की रिपोर्ट।